नमस्कार दोस्तों में कुल वाना वान थोरा सुपी का सुभागाय थे आपके मुझे जैनले टुडे स्पॉर्ट टिपस पे दौस तरफ बात करते हैं लेकिन अगर सही पलानीं के साथ इंवेस्टमर्ट नहीं किया जाए तो पैसा खोना भी बहुत असान होता है लेकिन बारत में स्टोक मार्केट में कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जिनोंने कुछ हजार रुपय के साँ शुरुवात की थी लेकिन आज बारत के टोप अमीरों में शामिल हो चुके हैं इनकी खास बात यह है कि जिस भी कंपनी में अपने निवेश करते हैं जादत तर कमपनीों के शेरों में अच्छी कमाई देखी जाती है यानि अगर इनके निवेश करने के बाद आम निवेशक उन कमपनीों में निवेश करता है तो भी बेतर मुनाफ़क कमा सकता है और आप भी उनकी टिप्स को फोलो करके शेयर मार्केट से अच्छी कमाई कर सकते हैं और आपको शेयर मार्केट के बार में जानना है तो इससे पहले भी कई वीडियो बनाए हैं वो आप देख सकते हैं राकेश जुनजुनवाला इनको बारत का बॉन वुफिट कहा जाता है राकेश जुनजुनवाला ने 1985 में 1200 रुपेशे शेयर बजार में निवेश की शुरुआत की थी उन्होंने सबसे पहला शेयर टाटाटी का खरीदा था 1986 में टाटाटी के 5000 शेयर बेज कर उन्होंने 5 लाख रुपे का मुनाफ़ा कमाया था आज इसी काम के जरीए उनकी नेट बर्थ 15600 क्रोड रुपे हो गई है और आज वो भारत के 53 पनवे सबसे अमीर सक्स बन चुके है आम निवेशकों के लिए मिस्टर जुनजुनवाला ने कुछ टिप्स दिये है निवेश करते समय खुद पर ब्रोशा होना जरूरी है सही मोका मिलने पर पैसा लगाएं रिटरन पर फोकस रखें इनवेश्ट करने से ज़्यादा एहम है कि उसमें आपको रिटरन कितना मिलेगा चोटे शेयर को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए शेयर को कम मुनाफ़े में बेचने की जल्दबाजी ना दिखाएं इसमें डोली खना भी आते हैं इनकी टिप्स और प्लानिंग को अपना कर लोगों ने अच्छी कमाई की है और कर भी रहे हैं इन्होंने आम लोगों को ये टिप्स दिये हैं डिमांड देकर ही शेयर चुनें स्टोक्स पर अपनी पेनी नजर टिकाए रखें ज्यादा डिटर्न का लालच ना करें रादा किशन दमानी रिटेल बिजनस और बड़े निवेशक हैं दमानी के बारे में कहा जाता है कि जिन कमपनियों उन्होंने पैसा लगाएं ज्यादा दर कमपनियों के शेयरों में अच्छी कमाई देखी जा सकती है इनकी कुछ टिप्स ऐसी है किसी भी कमपनिय में पैसा लगाने से पहले उसकी बैलन्स इट जरूर चेक करें शोर्ट रम के लिए पैसा ना लगाएं हर सेक्टर पर नज़र रखें पॉर्टफोलियों में कैश का कम से कम इस्तेमाल करें शेर खरीदने से जादा उन्हें कब बेचा जाए इस पर दिमाग लगाना चाहिए प्लानिंग बनाने से पहले यह तया करने की आपको कितना निवेश करना है स्टोक खरीदने से पहले तया करने की आपको उस स्टोक से कब निकलना है दोस्तों आप इनकी टिप्स को फोलो करके आप भी शेयर मार्कर से बहुत अच्छा पैसा बना सकते हैं बाक से बुजानते हैं दोस्तों क्या क्या करना होता है उम्मीद करता हूँ दोस्तों को पसंदा एक उलाशार कमेट करें अगर आपने भी तक मारे चाहर शाथ सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली चल्लंग को सब्सक्राइब को लीजिए ताकि नेवीश कर पूशिन आपको मिलता रहे चैनल ने पहले से चल्लंग सब्सक्राइब के लिए उनका बोबो दन्यवाद मापसर फिल्मगा नेवीश के साथ तपते के लिए जाहिंद वंद महातरम